नमस्कार स्वागते आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में दोसो तीन साल पूरा होने से पहले ही CBI इस सॉल्प कर दिया सुसांत का केस कौन कहता है कि CBI की टीम काम नहीं करती है जीहां आप सभी ने देखा होगा कि एकसर CBI की टीम पर कुछ लोग सवाल उठा देते हैं बिना सोचे समझे ये कह देते हैं कि CBI की टीम तो काम करती ही नहीं है यहां तक कह देते हैं कि CBI की टीम जो जाँच कर रही है सिरफ नाम मातर के यहां तक कि नेता लोग जो हैं वो तो खास करके CBI पर उंगली उठाने से बाज नहीं आते हैं लेकिन अब आपको जानकर हैरानी होगी कि हमारी CBI की टीम नहीं दोस्तो ऐसा नयाय कर दिया है जिससे हर किसी की आखे फटी की फटी रह गई हैं और सभी को समझ में आने वाला है कि CBI को कभी भी हलके में नहीं लेना चाहिए दरसल दोस्तो सुसान सिंग राजपूत केस को तीन साल पूरा होने वाला था लेकिन उससे पहले ही CBI ने सामने आकर किलियर कर दिया है कि उनके पास कुछ पुकता सबूत है सुसान सिंग राजपूत केस से जुड़े हुए ऐसा नहीं है कि CBI ने जाच ही बंद कर दिया है CBI ने कलियर कर दिया है कि जाच पूरी तरह से चालू है और ये केस आज भी सुसान सिंग राजपूर केस में नयाय दिलाने के लिए बुक्ता सबूत हमारे पास में है हला कि आपको वतादें CBI की टीम उन्होंने सबूत के बारे में नहीं बताया कि क्या सबूत उनके पास है क्योंकि CBI की टीम समझदार है और वो बहुत अच्छे से इस बात को समझती है कि जो कातिल वो किस तरह से सबूत को मिटाने में या फिर सबूतों के साथ छेड़ चाड़ करने में सक्छम होते हैं क्योंकि कातिलों को भी सबूत के बारे में पता होता है कि उनका क्या सबूत कहां पर छूटा है ऐसे में CBI की टीम सबूतों को सब के सामने तो उजागर नहीं कर सकती है लेकिन एक बात पूरी तरह से किलियर है कि CBI की टीम सुसांत के केस को सुलजा चुकी है और चल्दी अब announcement होगा कि सुसान के साथ क्या हुआ था तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे सेर करना और चैनल को सबस्क्राइब करना